अब आपको आपका स्वागत करती हूं इस तकबाल करती हूं आपके ही चैनल पर केसे हैं अपसम उमीद है हम सब ठीक होगे है यही हमारे चैनल का मोटिफ है उत्देश है दोस्तों आज हम आपको बताएंगे कि सोम फ्राज डी फोटी कैपसुल के यूजर्स क्या है इसके इसक्राइब दोस्तों डोस्तों है कोई प्रोमोशन नहीं है यह चैनल का मोटिफ आपको करें केmm Dawn के सब सबस्क्राइब करें सबस्क्राइब करें। बेल नोटिपिकेशन, लाइक बेते हैं उसको दबाए हमेशा हैल दे रहे हैं तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं और अनप्रिनाली में चोट के कारण बनता है कि लक्षणों के इलाज और रोक थाम के लिए किया जाता है दोस्तों ये उल्टी और उल्टी की इच्छा को रोकने में भी मदद करता है दोस्तों सॉमफराज D40 Capsule Sun Pharmaceutical Industry Limited द्वारा निर्मित है दोस्तों अब हम आपको बताएंगे सॉमफराज D40 Capsule के composition क्या है इसकी सामगरी क्या है सॉमफराज D40 Capsule विविन दवाओं का मिश्णर से बनता है सॉमफराज D40 Capsule के दो प्रमुग गटक है पहला है DONY PEREDIONA इसका यूजर पेट के क्या गती को बढ़ाने औल्टी और मतली की लाज के लिए क्या जाता है दोस्तों सॉमफराज D40 Capsule आमदुपभी विविन, गैस्ट्रिक्ड की विविस्ट मुद्ध GID और आमेली समस्यों के लाज के लिए यूज की जाती है और विबिन G.I. ट्रेक विकारों और बीमारीों को रोकने और ठीक करने के लिए यूज की जाती है ग्रेसनिली शोद, अमली भाटा, गेर, इस्टोइड विरोधी, भड़काव, रोक अधी के लाज में इसका यूज किया जाता है दोस्तों दोस्तों हम आपको बताएंगी सोमफरेजटी कैपसल सीनियर के लाव टैनिफिट गेस्टोइसटोइसफेगल रिफलेक्स टीसीज, जी आई आरडी का एक क्रोनिक समस्या है जिसमें पेट में अधिक आसिट बनता है सोमफरेजटी, पोटी कैपसल सीनियर आपके पेट में बनने वाले आसिट की मातर को कम करता है उच्छाती में जलन और एसिट रिफलेक्स से समधि दस से राहत देता है इसके प्रभावी होने के लिए आपको इसे ठीक वैसे ही लेना चाहिए जैसे आपको बताया गया हो दोस्तों लाइफस्टाल में कुछ आसान बदलाव जी आई आडी के सिंटम्स को कम करने मदद कर सकते हैं उन खाने या भोजनों के बारे में सोचें जिन से हार्ट बर्न होता है और उन से बचने कोशिश करें थोड़ी थोड़ी देर में कम हातरा में भोजन खाएं अगर आप उवरवेट हैं तो वजन घटाने की कोशिश करें दोस्तों हम आपको बताएंगे स्वंफरेस्टी 40 कैपसुल खुराग कैसे यूज़ करें स्वंफरेस्टी 40 कैपसुल का यूज़ सेवन खाले पेट खाने से करीब 30 मिनट पहले करना चाहिए स्वंफरेस्टी 40 कैपसुल को कुछला ये चबाया नहीं जाना चाहिए इसी सीधे पानी के साथ निगल जाना चाहिए दवा की खुराग और अवधी रोगी की उम्र शेरीर के वजन और चिकिस्सा इतिहास पर निर्भर करता है किरपिया अपने डॉक्टर की चिकिस्सक सलह का पालन करें हमेशा अपने डॉक्टर ये चिकिस्सक को अपनी ऐलर्जी और अपने मेडिकल हिस्ट्री के बारे में बताएं किसी भी छुटी खुराग ये दवा की अधिक मातरा के मामले में किरपिया अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें, संपर्ब करें दोस्तों हम आपको बताएंगे पेपल आस्क हमेशे जो लोगों के दिमाग में जो कॉशन्स रहते हैं सॉमफरास टी कैपसूल के बारे में उसके बारे मताएंगे सबसे पहला जो कॉशन है दोस्तों कि सॉमफरास कैपसूल का यूज किया है दोस्तों सॉमफरास आईटी कैपसूल ऐसारे एक संयोजन दवा है जिसका यूज गैस्ट्रो असफेगल रिफलेस रोग यानि एसीड रिफलेक्स और पैप्टिक अलसर रोग के इलाज के लिए किया जाता है जो अमलता के लक्षन जैसे नाराजगी पेट दर्द या जलन से राहत देता है ये एसीड को भी बेहसर करता है और पैट की परिशानी को कम करने के लिए गैस के आसन मार्क को बढ़ावा देता है दोस्तों अगला जो कॉश्चन है कि सुमफरस टी का सेवन कप करना चाहिए दोस्तों आपको सुमफरस टी 40 कैपसूल एसार लेने की सला एसेटिडी और सीने की जलन के लाज के लिए दी गई है इसे भोजन से एक घंटे पहले अधिक्तम सुभा में लें दोस्तों ये एक अच्छी तरह से सेहन करने वाली दवाव लंबे समय तक रहा देती है अगर आपको पानी जिसे दस पकार या पेट दर्थ होता है जो ठीक नहीं होता है तो अपने डॉक्टर को सुचित करें दोस्तों अगला जो सवाल है कि सुमफरस टी 40 कब लेना है इस दवा को लेने का सबसे अच्छा समय खाले पेट या पहले भुजन से पहले इसका सेवन करना है लेकिन उन रोगियों के लिए परयाप नहीं है जिने सुमफरस टी 40 केपसॉल एसर 40 केपसॉल या सीनियर या एक ही समों के अन्ने दवाओं से अलरजी है दोस्ता अगला जो कॉशन है सुमफरस 40 कॉली का काम क्या है कारे क्या है दोस्तों सुमफरस 40 टेबलेट एक दवा है जो आपके पेट में बनने वाले एसिट की मातरा को कम करती है इसका यूज एसिट भाटा एपैप्टिक अलसर रोक आपके भूजन नली में अन्ने समस्यों के इलाज के लिए किया जाता है इसका प्यू पेट में अलसर को रोकने और इलाज के लिए भी किया जाता है दोस्तों अगला जो कोशन है यदि आप सोंफरास 40 mg टेबलेट को 3 महने से अधिक समय तक लेते हैं तो गंभीर दुश्पर भावों की संभावना बढ़ जाती है दोस्तों ऐसीड 20 कैपसूल का इस्तेमाल पेट के अलसर और ऐसीड इटी को रोकने के लिए किया जाता है जो लंबे समय तक दर्द निवारन दवाओं के उपयोग का कारण होती है इस दवा को हो सके तो सुबा खाने की एक घंटे पहले लिया जाना चाहिए दोस्तों हम आपको बताएंगे सुमफरस टी 40 कैपसूल के नुकसान क्या है इसके साइड एफेक्ट क्या है दोस्तों सुमफरस टी 40 कैपसूल अलग-अलग मरीजों पर अलग-अलग तरहां से काम करती है सुमफरस टी 40 कैपसूल विभिन दवाओं का सहियों जन से बने होते हैं सुमफरस टी 40 कैपसूल लेने के बाद होने वाले कुछ साइड एफेक्ट हम आपको बता रहे हैं क्या हैं, दोस्तों और आपके डॉक्टर की शलहां के अनुसार ही आप करें दोस्तों दवा की लेवल को ध्यान से देखे हमेशा आपको अपने डॉक्टर चिकिसक को अपने चिकिसा इतिहास याने medical history या allergy के बारे में ज़रूर बताएं दोस्तों सोंफ्रेस्टी 40 capsule का यूज करने से पहले कुछ साबधानी बरतना चाहिए जैसे गर पवस्ता के दोरान इस दवा का यूज करने की अनुशनसा नहीं की जाती है दोस्तों किरपिया इस दवा का यूज करने से पहले अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें दोस्तों breastfeeding के दोरान इस दवा का यूज करने की सलाह नहीं दी जाती है किरपिया इस दवा का यूज़ करने से पहले अपने डॉक्टर से सला लें गाड़ी चलाते समय इस दवा का सेवा ना करें क्योंकि ये दवा आपको चक्करो आनिंदपन के कारण बन सकती है शराब के साथ इस दवा का इंट्रेक्शन सुरक्षित नहीं है इसका सेवन शराब के साथ ना करें दोस्तों किड्नी या लीवर की बिमारी के रोगियों की इस दवा को लिखने की सला नहीं दी जाती किरपे अपने डॉक्टर से सला लें तो दोस्तों ये था हमारा वीडियो सॉमफर्स T40 के यूज के बारे में हमने आपको पूरी जान करी दी इस टैबलेट के बारे में हमने पूरी जान करी बताई कि इसके साथ डपेक्स क्या है इसके चैतावनीस क्या है इसके बारे में जो आपके question थे उसके बारे में भी हमने आपको बता है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसेंद आया हो तो प्लीज चैनल को subscribe करें like करें, share करें, comment करें thank you for watching